पुलिस द्वारा पकड़े जाने के भय से भागते वक्त तालाब में गिरे युवक की लाश घटना के लगभग 50 घंटे के बाद बरामद कर ली गई। उसकी तलाश में तालाब में उतरे गोताखोर की लाश नहीं मिल सकी है, जिसे बुधवार को पुनः तलाशने की कवायद की जाएगी। कोतवाली थाना क्षेत्र के रामसागर पारा का निवासी कमल गोंड दीपावली की रात लगभग तीन बजे अपने साथियों के साथ तालाब किनारे जुआ खेल रहा था। उस वक्त कोई दो अज्ञात लोग उस रास्ते से गुजरे और पुलिस के गश्ती दल का सायरन भी गूंज रहा था। सिविल ड्रेस में दिखे अज्ञात युवकों को पुलिस वाला समझकर सभी जुआरी वहां से भाग निकले। कमल गोड़ भी भागते वक्त तालाब में गिर पड़ा। घटना के दूसरे दिन कमल के लापता होने की सूचना व तालाब में डूबने की आशंका पर पुलिस ने तलाश तेज की। इस कार्य में गोताखोरों की मदद ली गई। इन गोताखोरों में शामिल सर्वमंगला रोड निवासी अशोक नायडू तालाब में उतरकर कमल गोड़ को खोजते वक्त स्वयं भी डूब गया। मंगलवार को राज्य आपदा प्रबंधन की टीम ने दोनों की तलाश शुरू की, किंतु कमल गोड़ का ही शव बरामद किया जा सका। कमल गोड़ की लाश मिलते ही उसके परिजनों में कोहराम मच गया। पुलिस ने शव को मर्ग पंचनामा व पोस्टमार्टम की कार्रवाई के बाद अंतिम संस्कार के लिए परिजनों को सुपुर्द कर दिया। इस घटना से रामसागर पारा वासियों में शोक का माहौल है। Bureau report, Khatpat news.
आप देख रहे हैं खटपट नयूज।